हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों के लिए फिर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन लेकर आ रहा हूँ। और जो भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें। बस जो एग्जाम्स होने वाली है, बिहार एसएससी है, जीडी है, रेलवे की वैकेंसी आने वाली है, मतलब जितने भी जनरल कंपटीशंस हैं, यहाँ तक कि मैं आपको कह रहा हूँ अग्निवीर, एनडीए, मतलब मेरा फोकस है कि जितने भी कंपटीशंस आप जाते हैं, जनरल कंपटीशंस हो गया, एयरफोर्स हो गया, सबको मैं ध्यान में रखकर आपके लिए क्वेश्चन सेलेक्ट करता हूँ। तो आप जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को, अपने आसपास आप सभी को चैनल से जोड़ें आप। और आप जब भी किसी वीडियो को ऑन करें, ओपन करें, आप शुरू से लेकर अंत तक उसका स्टडी करें। इस चैनल का मात्र एक एम है, अधिक से अधिक सफल विद्यार्थियों का निर्माण करना। तो अब मैं बताने जा रहा हूँ, पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन है, यदि A B C dot dot है एक्स वाई जेड 26 प्राकृतिक संख्याएँ हों तो x minus A into x minus B into x minus C dot dot x minus Y into x minus Z, इसका वैल्यू निकालना है। तो पहला ऑप्शन है ज़ीरो, दूसरा है वन, तीसरा है थर्टीन और चौथा है छब्बीस। हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में, देखिए x माइनस ए है, x माइनस बी है, मतलब x में सारा नंबर को घटा देना है, x में सारा नंबर घटा देना है। A घट रहा है, b घट रहा है, घटते घटते x माइनस एक्स भी लिखाएगा। कहा है कि x minus A, x minus B, x minus C, यहाँ पर एक बार फिर आएगा x माइनस एक्स, उसके बाद आएगा x माइनस वाई और x माइनस जेड। तो इसका मान क्या हो जाएगा, देखिए x माइनस एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो ये पूरा इसका मान ज़ीरो हो जाएगा, तो पूरा इस जो संख्या का ये जो है गुणनफल टोटल का मान ज़ीरो आ जाएगा। तो हमारा ऑप्शन हम लोग जानते हैं कि ज़ीरो से किसी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा। तो हमारा आंसर जो है ए है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अब मैं आपको दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूं। दूसरा क्वेश्चन है, यदि a बटा b प्लस सी बराबर b बटा a प्लस सी बराबर c बटा a प्लस बी बराबर k, तो k का मान निकालना है। पहला ऑप्शन है प्लस माइनस हाफ, दूसरा है हाफ या माइनस वन, तीसरा है माइनस वन, चौथा है हाफ। हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में।
है ए बटा बी प्लस सी, बी बटा सी प्लस ए और सी बटा ए प्लस बी। आप क्या कीजिए, आप सभी अंश को जोड़ दीजिए, ए जोड़ बी जोड़ सी, और तब ये तीनों ऐड हो जाएगा। जब ऊपर जब ऊपर जो प्रोसेस होता है वही जो अंश में होगा प्रोसेस, वही प्रोसेस हर में होगा। तो B plus C, C plus A, A plus B जुटेगा। तो ए देखिए दो बार है, बी देखिए दो बार है, सी भी देखिए दो बार है, तो आप यहाँ दो कॉमन निकाल लीजिए और हो जाएगा ए जोड़ बी जोड़ सी, ए ये कट जाएगा और ये कितना आया हाफ, जहाँ हम देख रहे के वहाँ पर क्या आया हाफ, तो हमारा ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। अब मैं आपको तीसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। तीसरा क्वेश्चन है, देखिए समांतर श्रेणी, जिसको हम लोग शॉर्ट में एपी कहते हैं, समांतर श्रेणी रूट दो, थ्री रूट दो, फाइव रूट दो, डॉट डॉट है का अठारहवां पद क्या होगा। पहला ऑप्शन है पैंतीस रूट दो, दूसरा है छत्तीस रूट दो, तीसरा है सैंतीस रूट दो और चौथा है चौंतीस रूट दो। हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में, जैसे है एक रूट दो, फिर हमको है थ्री रूट दो, फाइव रूट दो, तो पहला टर्म को हम लोग ए लिखते हैं, तो ए बराबर हो जाएगा रूट दो, और डी का मान जब निकालेंगे तो इसमें इसको घटा देंगे, थ्री रूट दो में से में से एक रूट दो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दो रूट दो। और हम लोग फार्मूला जानते हैं, अगर अठारहवां पद कहेगा तो ए प्लस सत्रह डी, याद रखना यहाँ अठारह रहेगा तो यहाँ सत्रह लिखाएगा, बीस रहेगा तो यहाँ उन्नीस लिखाएगा। अब ए का मान बैठा दीजिए, रूट दो प्लस सत्रह गुना दो रूट दो, तो कितना हो जाएगा ये सत्रह दूना चौंतीस है एक पैंतीस। हमारा जो हमारा ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है, याद रखना है। एपी का अठारहवां पद लिखना है तो ए प्लस सत्रह डी, बीसवां पद रहेगा तो यहाँ उन्नीस लिखाएगा, यहाँ सोमवा रहेगा तो यहाँ निन्यानवे लिखाएगा। देखिए चौथा क्वेश्चन जो सभी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मैं उसको बताने जा रहा हूँ। चार वृत्तों के अधिकतम कितने प्रतिच्छेदन बिंदु पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन होंगे, जबकि कोई वृत्त किसी दूसरे वृत्त को अतिव्याप्त नहीं करता है। तो पहला ऑप्शन है छः, दूसरा है आठ, तीसरा है बारह, चौथा है नन ऑफ these.
हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में, तो देखिए आप जैसे दो वृत्त है, दो वृत्त जो है काट रहा है कितना जगह, एक दो, इसका आइडिया है, देखिए इसका आइडिया है पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन। इसका फार्मूला होता है n into n minus one. N जो है वृत्त का संख्या है, यहाँ चार वृत्त है तो चार वृत्त है तो हो जाएगा चार गुना तीन, चार तिया बारह। तो आपको जैसे दो वृत्त रहेगा, अगर अगर दो वृत्त रहेगा, दो वृत्त अगर रहेगा तब हो जाएगा points of intersection n into n minus one, n का मान यहाँ दो बैठा देंगे तो यह हो जाएगा दो, और दो में एक घटेगा तो आप देख भी रहे कि दो वृत्त दो जगह कट रहा है। आपको याद रखना है कि वृत्त जो है जितना भी वृत्त रहेगा उसके पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन जब अधिकतम निकालना है संख्या तो उसका यही फार्मूला है, दो वृत्त एक दूसरे को अधिकतम कितना बिंदु पर काटेगा उसका फार्मूला है n into n minus one. अगर चार वृत्त है एन का मान चार बैठा देना है, अगर दस वृत्त रहेगा तो एन का मान दस बैठा देना है। अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करने जा रहा हूं और एडवांस मैथमेटिक्स का बैच छः पंद्रह से बाजितपुर रोड में हैप्पी मैरिज हॉल के पास क्रिस कॉम्पिटिटिव क्लास मेरे कोचिंग सेंटर का नाम है, उसमें स्टार्ट हो चुका है। जिनको पढ़ना होगा, जिन विद्यार्थियों को, जिनके तक ये जानकारी जा रही है, आप अपने साथियों को भी इन्फॉर्म कर देंगे। एडवांस मैथमेटिक्स उसमें पढ़ाई होता है अलजेब्रा का, ज्योमेट्री का, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का और त्रिकोणमिति का। खास रूप से इन्हीं चार लेसन्स की पढ़ाई होती है। तो जिनको पढ़ना होगा और विलंब आप क्लास को ज्वाइन करें और जो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़ें। Thank you very much, thank you very much.